बालों को बनाना चाहते हैं बहुत ज़्यादा silky, shiny, स्मूथ, साथ ही बालों की ग्रोथ भी तेज करना चाहते हैं और बालों को टूटने झड़ने से भी बचाना चाहते हैं, तो आज की रेमेडी आपके लिए होने वाली है बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद, क्योंकि ये है इतनी ज़्यादा न्यूट्रिशन से भरी हुई, ये आपकी बालों की हर समस्या का समाधान कर देगी। नमस्ते दोस्तों, welcome है आपका एक बार फिर से pink she पर। नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना, जिससे कि ऐसे हेल्पफुल video आप सबसे पहले देख सकें, और video को अभी लाइक जरूर कर देना। तो इस रेमेडी को हमें कैसे बनाना है चलिए देख लेते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले एक खाली पैन में ले लेना होगा पानी। लगभग 200 से 250 एम एल आप इसके अंदर पानी ऐड कर दीजिए। लगभग एक बड़ा गिलास पानी आपको ले लेना होगा और इसको आपको मीडियम फ्लेम पे गर्म करने के लिए रख देना होगा। तो इस पानी में ऐड करने के लिए हमको सबसे पहले जो चीज़ चाहिए होगी वो है चाय की पत्ती। जी हाँ, आपको यहाँ पे ले लेनी होगी चाय की पत्ती। चाय की पत्ती में आपको जो ये ग्रीन पार्ट्स दिखाई दे रहे हैं ये मैंने अलग से ऐड नहीं किए हैं, ये चाय की पत्ती के साथ ही पड़े हुए आए थे। आपके पास में जैसी भी चाय की पत्ती हो, इस तरह की हो या फिर प्लेन हो, जैसे भी हो वैसी ले सकते हैं। आपको यहाँ पे चाहिए होगी दो चम्मच चाय की पत्ती और इस पानी के अंदर डाल के हम उसे अच्छे से बॉईल करेंगे। चाय की पत्ती के अंदर होता है पेरीफेनॉल, कैफीन और बहुत सारे न्यूट्रिशंस जो कि हमारे बालों को बहुत तेज़ी से लंबा घना बनाते हैं, चमकदार बनाते हैं और बालों को टूटने झड़ने से भी रोकते हैं। इसके बाद में जो अगली चीज़ हमें इसके अंदर ऐड करनी होगी वो है एलोवेरा। मैं यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा लीफ का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास में लीफ नहीं हो तो आप इसकी जगह पे एलोवेरा जेल मार्केट वाला भी ले सकते हैं। मैंने एक मीडियम साइज़ की लीफ ली है और इसको छोटे-छोटे से पीसेस में कट कर लेंगे इस तरह से, और इन पीसेस को भी इस पानी के अंदर डाल के हमें अच्छे से बॉईल करना होगा सभी चीज़ों को, जिससे कि इन पत्तियों का जो जेल है वो निकल जाएगा और पानी के अंदर मिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से हमने अपने एलोवेरा क्यूब्स को इसके अंदर डाल दिया और थोड़ी देर के लिए इसको भी बॉईल करेंगे। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर ऐड करने जा रहे हैं वो है गुड़हल की पत्तियाँ, यानी कि हिबिस्कस लीफ। आप गुड़हल की पत्तियाँ भी ले सकते हैं या फिर गुड़हल के फूलों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। आजकल क्योंकि गुड़हल के फूल नहीं आ रहे हैं तो हम यहाँ पे पत्तियों का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपको यहाँ पे लगभग छः से सात ले लेनी होंगी गुड़हल की पत्तियाँ और उसको भी इस पानी के अंदर डाल के हम अच्छे से बॉईल करेंगे। गुड़हल के बारे में तो आप सब जानते हैं कि इसके फूल हो या फिर पत्तियाँ हो, हमारे बालों के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। बालों को टूटने झड़ने से रोकती हैं, बालों को चमकदार लंबा मोटा घना बनाती हैं। इसके बाद में जो अगली चीज़ मैं इसके अंदर ऐड करने जा रही हूँ वो है नीम की पत्तियाँ। नीम की पत्तियाँ हमारे स्कैल्प से किसी भी तरह का इन्फेक्शन, बुरे बैक्टीरिया, वायरस को ख़त्म करती हैं। जो बैक्टीरिया वायरस हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ने नहीं देते हैं, बालों की ग्रोथ को रोकते हैं, साथ ही बालों का झड़ना टूटना तेज हो जाता है, इन सब चीज़ों को कंट्रोल करता है, बालों की ग्रोथ इससे तेज भी हो जाती है। तो आपको यहाँ पे पंद्रह से बीस नीम की पत्तियाँ ले लेनी होंगी और इन पत्तियों को भी हम इस पानी के अंदर डाल के अच्छे से बॉईल करेंगे। सभी चीज़ों को हमें लगभग पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करना होगा, जिससे कि सभी इनकी जो क्वालिटीज है पानी के अंदर अच्छे से आ जाएं। तो इसको बॉईल होते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब इसके बाद में हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए भी छोड़ देते हैं। अब हमको ले लेना होगा एक बाउल, एक स्टेनर और इसकी मदद से हमें छान लेना होगा इस पानी को जो हमने बॉईल करके रखा हुआ है। इस तरह से ये हमारा मैजिकल टोनर बनके तैयार हो चुका है हमारे बालों में लगाने के लिए। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, जो भी ऑयल आप लगाना पसंद करते हो। अगर नहीं ऐड करना चाहते हैं तो इसको ऐसे भी अप्लाई किया जा सकता है। चाहे तो आप इसको अपने बालों में स्प्रे करें या फिर कॉटन बॉल की मदद से अपने बालों की जड़ों में और बालों की लेंथ पे इसे अच्छे से लगा लें। आपको जब भी अपने बालों को धुलना हो उससे चाहे तो एक रात पहले लगा लें, अगर एक रात पहले नहीं लगा पाते हैं तो लगभग एक घंटे पहले इसको अच्छे से स्प्रे कर लें अपने बालों में। उसके बाद में अपने बालों को शैम्पू से धुल दें। ऐसा करने से आपके बाल बहुत तेज़ी से ग्रो करने लगेंगे, बाल मोटे हो जाएंगे, बालों का झड़ना बंद हो जाएगा, बाल बहुत चमकदार हो जाएंगे। उम्मीद करती हूँ video पसंद आया होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और pink she को सब्सक्राइब जरूर करना।